टाइप नंबर सिक्स तक कवर कर लिया था और आज हम लोग जो है टाइप नंबर चलते हैं सेवन की तरफ। टाइप नंबर सेवन में ये क्या कहता है इसके बारे में सुनते हैं। ठीक है, क्वेश्चन रीड करते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन है हमारा, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज पर तीन वर्ष में छः हजार छः सौ नब्बे रुपये तथा छः वर्ष में दस हजार पैंतीस रुपये हो जाती है, तो मूलधन ज्ञात करना है। आपको बता दें ये वाला क्वेश्चन सीजीएल 2019 जो पेपर हुआ था उसके अंदर कई सेट के अंदर पूछा गया था इस तरह का सवाल। ठीक है, आप लोग पेपर डाउनलोड कर सकते हैं इंटरनेट से, गूगल से। तो इस क्वेश्चन की खास बात क्या है आपको पहले बता दूं, इस वाले टाइप की खास बात क्या है। इस वाले टाइप की खास बात यह है कि जो टाइम दिए होंगे आपको वो डबल दिए होंगे, यानी डबल टाइम के मिश्रधन दिए होंगे। टाइम हमेशा डबल मिलेगा इसके अंदर। आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन साल है तो यहाँ पर डबल है छः साल। मान लो यहाँ पर चार साल हो तो यहाँ पर आठ साल होगा। मान लीजिए यहाँ पर पाँच साल है तो यहाँ पर फिर दस साल होगा। ठीक है, यहाँ एक साल होगा तो यहाँ दो साल होगा। तो ये इस टाइप की खासियत है। और ये सवाल जब एग्जाम में इस तरीके से आएगा कि आपको डबल टाइम के अमाउंट दिए हों, ठीक है स्टूडेंट्स, और आपसे प्रिंसिपल पूछा हो। देखो याद करने वाली बात यहाँ पर यह है, डबल टाइम के अमाउंट दिए हों और आपसे प्रिंसिपल पूछा हो तो प्रिंसिपल किस तरीके से फाइंड करेंगे देख लीजिएगा। तो तीन साल बाद जो अमाउंट है उसको हम ए वन का नाम दे देंगे और ये है छः हजार छः सौ नब्बे रुपये। और डबल हो गया टाइम, यहाँ पे छः साल का टाइम हो गया। छः साल बाद जो अमाउंट है बच्चों वो है यहाँ पर दस हजार पैंतीस रुपये। ठीक है, और आपसे पूछा है प्रिंसिपल। देखो ऐसे का ऐसा क्वेश्चन ही आपको बता दूं, सीजीएल में खूब पूछ रखा है। 2019 के सेट के अंदर कई सारे सेट हुए थे तो उसमें कई सेट के अंदर क्वेश्चन था इस तरह का। ठीक है, तो इसमें एक बात ध्यान रखनी है, अगर ये डबल टाइम है और डबल टाइम के प्रिंसिपल आपसे पूछे हैं, डबल टाइम है अमाउंट दिया हुआ प्रिंसिपल पूछा है, तो यहाँ पे हम लोग एक फॉर्मूला यूज कर लेंगे सीधा सीधा, ए वन का स्क्वायर और अपॉन में ए टू। हम लोग इसको यूज कर लेंगे ए वन का square upon A two. A one बच्चों होगा ये पहले वाला अमाउंट, ये वाला अमाउंट ए वन, और दस हज़ार पैंतीस जो अमाउंट है वो ए टू होगा। इसको आप लोग समझ लो, फिर इसमें काट पीट करते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ए वन की जगह हम लोग लिखेंगे छः हज़ार छः सौ नब्बे का होल स्क्वायर और ए टू की जगह लिखेंगे हम लोग दस हज़ार पैंतीस, ठीक है। एक स्टूडेंट यहाँ पर थे कल, ओके प्रिंस एडमिट हो गए। एक स्टूडेंट थे यहाँ पर कल जिनको हिंदी में प्रॉब्लम थी, तो स्टूडेंट्स इंग्लिश में भी क्वेश्चन लिखा हुआ है, एक बार इंग्लिश में रीड कर लेते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लें आप लोग। A sum of money becomes rupees 6690 in 3 years and becomes rupees 10035 at same compound interest, uh, in 6 years. Find the principal. ठीक है, ये परसेंट गलत लगा हुआ, परसेंट नहीं है कुछ भी है, ठीक है। फाइंड द प्रिंसिपल है बस, ठीक है। चलिए स्टूडेंट्स, किसी का माइक आवाज कर रहा है, मैं इसको म्यूट कर देता हूँ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। अब हमें यहाँ पर एक फॉर्मूला यूज करना था, मैंने बताया फॉर्मूला क्या यूज करना था। यहाँ पर फॉर्मूला आपके सामने लिख, जी बोलिए। ये चक्रवृद्धि ब्याज चल रहा है और कौन बोल रहे हैं? अच्छा अभिनीत बोल रहे हैं। अभिनीत ये COMPOUND INTEREST चल रहा है, ठीक है, और मिड में है, बीच में है अभिनीत, है ना। हम्म, बाकी सब, हाँ बाकी सब चीज समझ में आ रही है अभिनीत? ठीक है, ध्यान से सुनते रहो, देखते रहो, ठीक है। कहीं कोई दिक्कत लगे तो अपना स्पीकर ऑन करके मुझसे पूछ लेना, ठीक है। तो इसके अंदर हम लोग फॉर्मूला यूज करेंगे P बराबर ए वन का स्क्वायर अपॉन में ए टू। तो आप देख सकते हैं ए वन की जगह हमने छः हज़ार छः सौ नब्बे, छः हज़ार छः सौ नब्बे लिखा, ए टू की जगह दस हज़ार पैंतीस लिखा। इसके बाद कुछ नहीं है, इसके बाद सिर्फ और सिर्फ कैलकुलेशन है। कैलकुलेशन से इसको काटना पीटना है, चलो वो भी देख लेते हैं कैसे काटते पीटते हैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम आती है काटने वगैरह में। चलिए, काटने का मेथड कोई बहुत टफ नहीं है। इसको एक काम कर लेते हैं स्टूडेंट्स, इसको हम लोग जो है शुरू में काट लेते हैं, तीन से काट लेते हैं। तो जब हम इसको तीन से काटेंगे तो तीन तिया नौ होगा, तीन तिया नौ होगा, और फिर तीन चौक बारह होगा, तीन पंजे पंद्रह होगा। तीन से इसको काट देंगे बच्चों, तीन दूनी छः, तीन दूनी छः, और तीन तिया नौ और जीरो।
उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, तीन तिया नौ और जीरो, ठीक है। उसके बाद हम इसे पाँच से काट देंगे तो पाँच छंग तीस, पाँच छंग तीस और पाँच निम पैंतालीस हो जाएगा, और पाँच चौक बीस, दो बचेगा, तीन तेईस, पाँच चौक बीस और जीरो। इसे काट देंगे सीधा सीधा टेन टाइम्स कट जाएगा। और एक मिनट गड़बड़ हो गई यहाँ पे, पाँच फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और फाइव फोर ज़ा यहाँ सिक्स आएगा यहाँ पर, यहाँ है ना, हाँ। तो अब इसकी और इसकी हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा फोर फोर सिक्स ज़ीरो। चलिए देखते हैं इसको, आप स्क्रीनशॉट ले लो, कोई आया है, कोई एडमिट हुआ है। अंकित चौधरी एडमिट हुए हैं थोड़ा लेट आज, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल सेम प्रोसेस का होगा, समझाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस इसमें आपको एक ही बात ध्यान रखनी है इस टाइप के अंदर स्टूडेंट्स, बात ये ध्यान रखनी है कि जो इसमें आपको अमाउंट दिए होंगे वो डबल टाइम के दिए होंगे। ये आपको बात याद रखनी है, रटनी है, कुछ भी करना है, मतलब ये आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। कुल मिला के बात ये है। तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन की नेचर को आप तभी पहचान पाएंगे, मैं भी ऐसे ही पहचानता हूँ, मेरे यही बात याद है, क्वेश्चन तो याद नहीं रहते लेकिन ये बातें याद रहनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर टू में देख सकते हैं आप लोग, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से पहले वर्ष के अंत में, तो टाइम यहाँ पे एक साल हो गया, अंत में छह सौ पचास रुपये, ठीक है, और, और जो है आ, एक मिनट स्टूडेंट्स, इतने सारे नोटिफिकेशन आ जाते हैं कभी कभी, ठीक है। और आगे बोला है तथा दो वर्ष के अंत में, ये दो वर्ष के अंत में छह सौ छिहत्तर रुपये हो जाती है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो एक साल के अंत में हो रही है छह सौ पचास, दो साल के अंत में छह सौ छिहत्तर, देख सकते हैं टाइम डबल है यहाँ पर, यहाँ टाइम एक था, यहाँ टाइम दो है, डबल है। तो आप सीधा सीधा ए वन का square upon A two use कर लेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए आगे बढ़ते हैं, कैलकुलेशन आप कर लेना, आंसर मैच कर लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री बिल्कुल सेम क्वेश्चन, तीन साल का अमाउंट दे दिया, छह साल का अमाउंट दे दिया, देख सकते हो टाइम डबल है, ठीक है। अब कई के मन में एक चीज आ रही होगी, सर टाइम डबल नहीं हुआ तो क्या करेंगे, वो बाद की बात है, क्या करेंगे, आगे प्रैक्टिस कॉर्नर है, वो सारी चीजें आप वहां सीखोगे, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए ये क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग टाइप नंबर एट्थ पर। टाइप नंबर एट्थ क्या कहता है देखते हैं। किसी धन का दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ छप्पन रुपये है। एक तो सबसे पहली चीज इस लाइन के अंदर थोड़ा सा हम जोर देंगे, इस लाइन को थोड़ा समझेंगे हम लोग। किसी धन का दूसरे वर्ष का जो चक्रवृद्धि ब्याज है वो एक सौ छप्पन रुपये है दूसरे वर्ष का। तो ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, दूसरा वर्ष यानी second year. The compound interest of second year on a sum of money is rupees one fifty six. तो ध्यान दें, ये दो नहीं लिखा हुआ, ये दो नहीं लिखा हुआ, ये लिखा है बच्चों दूसरा। दो में दूसरे में अंतर होता है, दो को इंग्लिश में कहते हैं टू और दूसरे को इंग्लिश में कहते हैं सेकंड। टू का मतलब होता है वन प्लस वन टू और सेकंड का मतलब होता है बच्चों केवल दूसरा यानी सेकंड की बात कर रहा है, ठीक है। तो जरा थोड़ा सा समझने की जरूरत है यहाँ पे, एक बात मैं और समझा दूँ क्योंकि बहुत, अ, देखो चीजें समझने, समझ में आए तभी अच्छा लगता है, ठीक है। अगर मैं आपसे बोलता हूं कि दो वर्ष, दो बोला है, दूसरा नहीं बोला है, यहाँ पे दो बोला है, दो वर्ष का सीआई, दो वर्ष का सीआई, तो दो वर्ष के सीआई में क्या-क्या चीज होंगी वो आपको पता होना चाहिए। तो दो वर्ष के सीआई में जो पहले साल का इंटरेस्ट होगा वो होगा, प्लस जो सेकंड ईयर का इंटरेस्ट होगा वो भी होगा। तो अगर हम दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज COMPOUND INTEREST की बात करते हैं, टू इयर्स के COMPOUND INTEREST की मैं बोलता हूं या बात करता हूं, तो इसका मतलब उसके अंदर दो इंटरेस्ट इंक्लूड होंगे। एक तो फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट होगा और एक सेकंड ईयर का इंटरेस्ट होगा, ठीक है। चलिए, लेकिन अगर मैं बात करता हूं दूसरे, यहां लिखता हूं दो नहीं लिखता हूं दूसरे, दूसरा मतलब सेकंड ईयर, दूसरे वर्ष का सीआई, अगर मैं ये लिखता हूं बच्चों दूसरे वर्ष का सीआई, तो देखो दूसरे का मतलब होता है सिर्फ दूसरा, यानी इसमें पहला इंक्लूड नहीं होता है। तो दूसरे वर्ष का सीआई का मतलब होता है स्टूडेंट्स केवल और केवल ये वाला इंटरेस्ट बस, सेकंड वाला, यानी इसमें फर्स्ट ईयर का जो इंटरेस्ट है वो इंक्लूड नहीं होगा। तो सबसे पहले तो आपको अपना ये माइंड सेट करना है क्वेश्चन को सोल्व करने से पहले, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये जो लिखा हुआ है इंटरेस्ट 156 जो लिखा हुआ है स्टूडेंट्स, ये हमारा सेकंड ईयर का इंटरेस्ट है, यानी 156 में फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट इंक्लूड नहीं है। तो ये बात आप लोग समझ लें। आगे बोला है यदि ब्याज की जो दर है, रेट है, वो 20% वार्षिक हो, पर एनम हो, ठीक है, if the rate of interest is 20% per annum, तो पहले वर्ष का ब्याज, पॉइंट नोटेड, तो पहले वर्ष का ब्याज इंटरेस्ट ऑफ फर्स्ट ईयर, तो पहले वर्ष का ब्याज इंटरेस्ट ऑफ फर्स्ट ईयर यानी कौन सा, जो एक सौ छप्पन, वन फिफ्टी सिक्स में इंक्लूड नहीं था उसकी बात कर रहा है वो, ठीक है। तो पहले वर्ष का इंटरेस्ट बताना है और आपको प्रिंसिपल बताना है, दो चीज आपको बतानी। देखो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन को हमने यहाँ जो सॉल्व किया है इसमें पीडीएफ में, वो एक अलग तरीके से किया है। यहाँ पे हमने एक फॉर्मूला यूज किया है, आप ये फॉर्मूला भी याद कर सकते हैं, लर्न कर सकते हैं, और इसके अलावा आप इसको बिना फॉर्मूले के भी कर सकते हैं। तो बिना फॉर्मूले के इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे वो मैं आपको सिखा रहा हूं कि किस तरीके से करेंगे इस क्वेश्चन को बिना फॉर्मूले के, विदाउट फॉर्मूले के, ठीक है। चलिए स्टूडेंट्स देखते हैं क्या करते हैं इसके अंदर। सबसे पहले तो हम इसमें एक काम करते हैं, प्रिंसिपल को 100 अज्यूम कर लेते हैं, खत्म बात, ठीक है। जब हमने प्रिंसिपल को यहाँ पे 100 अज्यूम कर लिया और दो साल यहाँ बना लो, फर्स्ट ईयर बना लो, सेकंड ईयर बना लो, तो फर्स्ट ईयर जो इंटरेस्ट लगेगा बच्चों वो 20% के हिसाब से लगेगा। अब या तो 20% लिख दो या फिर 20% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर सकते हो। तो 20% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करोगे तो स्टूडेंट्स वन बाई फाइव आएगा। वन बाई फाइव का मतलब हो गया ट्वेंटी बाई हंड्रेड। भाई ट्वेंटी परसेंट को जब आप कन्वर्ट करोगे स्टूडेंट्स तो ये ट्वेंटी बाई हंड्रेड ही लिखोगे फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए, काट दोगे तो वन बाई फाइव हो जाएगा, ठीक है। तो अब आप जैसे चाहो वैसे कर लो। हम यहाँ प्रिंसिपल को हमने हंड्रेड मान लिया, ये हमारा फर्स्ट ईयर, ये हमारा सेकंड ईयर। पहले साल जो इंटरेस्ट लगेगा वन बाई फाइव या ट्वेंटी परसेंट, सेकेंड ईयर जो इंटरेस्ट लगेगा वन बाई फाइव या ट्वेंटी परसेंट। चलिए तो हंड्रेड का वन बाई फाइव बैठ जाएगा स्टूडेंट्स ट्वेंटी। इसी तरह से सेकंड में हंड्रेड का वन बाई फाइव ट्वेंटी। अब एक क्वेश्चन करता हूं मैं आप लोगों से, मिस्टर अंकित चौधरी बताएंगे मुजफ्फरनगर से कि COMPOUND INTEREST कौन से वर्ष से लगना शुरू होगा। पहले दिन ही बताया था, वेरी गुड, कॉमन सी बात है स्टूडेंट, सेकंड से लगेगा तो सेकंड ईयर से लगेगा और किस पर लगेगा ये इंपॉर्टेंट बात है, किस पर लगेगा। हाँ पिछले वाले पे लगेगा और पिछला वाला इंटरेस्ट ये रहा हमारा, तो ट्वेंटी का वन बाई फाइव कैलकुलेट कर लेंगे तो बच्चों ये आ जाएगा चार। तो हमने इस तरह से एक स्ट्रक्चर बनाई जिसमें हम प्रिंसिपल को हंड्रेड मान के चले और हमने वहां पे दो साल ब्याज लगाया, पहले साल दूसरे साल। तो पहले साल तो ब्याज निकल करके आया बीस रुपए और दूसरे साल जो टोटल ब्याज निकल करके आया बच्चों वो आया चौबीस रुपए, ट्वेंटी फोर रुपीज।
तो मैं जरा यहाँ पर एक स्टूडेंट से भी क्वेश्चन करूँगा, मैं नाम ले लूँ जरा, देख लूँ कौन कौन जुड़े हुए हैं जरा। आ, देख लो पहले स्ट्रक्चर समझ लो आप लोग, फिर दोबारा समझा रहा हूँ। ये वाला जो इंटरेस्ट है, ये वाला, ये है स्टूडेंट्स पहले साल का इंटरेस्ट, ध्यान रखना 20। और ये जो इंटरेस्ट है ये वाला आपको दिख रहा होगा, ये है हमारा दूसरे साल का। अब मैं एक क्वेश्चन पूछता हूं, जो मैंने आपको बोला उसमें से क्वेश्चन पूछते हैं। मिस्टर आशुतोष, सुन रहे हैं आवाज आशुतोष? आशुतोष की रोज गड़बड़ रहती है, आशुतोष बोल तो रहा है लेकिन इसकी आवाज हमें सुनाई नहीं दे रही। हाँ अब आ रही है, अब आ रही है आवाज, ठीक है। थोड़ा तेज बोलो, अपने स्पीकर को, माइक को अपने पास लेकर के आओ। हाँ अब आ रही है आवाज, ठीक है। तो आशुतोष मुझे ये बताओ, ये चित्र देख करके, डायग्राम देख करके ये बताओ, दूसरे वर्ष का ब्याज कितना है? चौबीस बोला आशुतोष ने, ठीक है। चलो अभी और किसी से पूछते हैं जरा, एक दो से और पूछते हैं। आ, ये बताएंगे रूपल, बताएं Rupal, Rupal interest of second year कितना है? हाँ नहीं आशुतोष तुम बार बार बदल रहे हो अपना आंसर, ठीक है। रूपल अगर आवाज सुन रहे हैं तो बताएं इंटरेस्ट ऑफ सेकंड ईयर कितना है रूपल? चलिए कोई नहीं। और मंजू बताएं, Manju interest of second year कितना है? लग रहा है नेटवर्क में प्रॉब्लम हो रही है क्या सबके आज? कुछ के लग रहा है प्रॉब्लम है, आवाज मतलब आ नहीं रही उनकी। हाँ हाँ मंजू ये बताओ। हाँ वो हो सकता है कि बारिश पड़ी थी ना कल, तो हो सकता है स्पीड स्लो हो गई हो, कुछ प्रॉब्लम आ गई हो कहीं, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, टाइम वेस्ट नहीं करते। तो मिस्टर आशुतोष आपको बता दें, आपने पहले सही जवाब दिया था, मैंने आपसे पूछा था कि सेकंड ईयर का इंटरेस्ट कितना है, तो हमारा सेकंड ईयर का जो इंटरेस्ट है वो स्टूडेंट्स 24 है, 24 है, ठीक है। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो स्टूडेंट्स आप लोग, और क्योंकि ये फिर रफ कर दूंगा मैं इसको, ठीक है। 24 हमारा इंटरेस्ट हो जाएगा सेकंड ईयर का। अब इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, इसको मैं रफ कर रहा हूं, ठीक है। आपको जो दिया है स्टूडेंट्स वो दिया है, आप देख सकते हैं ये 156, तो 156 जो है ये हमारा सेकंड ईयर का इंटरेस्ट है, और जो हमने स्ट्रक्चर बनाई उस स्ट्रक्चर में सेकंड ईयर का जो इंटरेस्ट है वो 24 है। तो यानी सीधी सी बात बोले 24 यूनिट बराबर है 156 के। और इसने क्वेश्चन में मुझसे दो बातें पूछी हैं, एक तो पहले साल का इंटरेस्ट पूछा है, और पहले साल का जो इंटरेस्ट आया था हमारा उसके अंदर वो आया था बच्चों, आप देख सकते हैं अपने स्क्रीनशॉट में 20 है ना, हाँ 20 यूनिट। तो यूजिंग बाय क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, 156 इंटू ट्वेंटी और अपॉन में 24। ठीक है स्टूडेंट्स, इसे काट देंगे हम लोग, दो से काट देंगे 12 बार, दो से काट देंगे 10 बार, 12 से काट देंगे 13 बार, तो ये आ गया हमारा एक सौ तीस रुपये। और ये एक सौ तीस रुपये हो गया स्टूडेंट्स पहले साल का इंटरेस्ट, यानी interest of first year. Screenshot ले लो, इंटरेस्ट ऑफ फर्स्ट ईयर है हमारा ये। ठीक है students, interest of first year. अब एक बात मैं बता दूं, ये जो हमारा पहले साल का इंटरेस्ट आया ये वाला, ये 130 आया, और ये 130 वो इंटरेस्ट था जो इस 156 में इंक्लूड नहीं था। ये वो चीज आ गई, यानी फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट आ गया हमारा 130। चलो अब इसके अंदर स्टूडेंट्स एक बात और पूछिए, इसके अंदर प्रिंसिपल फाइंड आउट करो, तो प्रिंसिपल भी फाइंड आउट आप इसी से कर सकते हो। 156 सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट था और सामने हम लिखेंगे सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट जो हमने स्ट्रक्चर बनाई उसके अकॉर्डिंग था वो 24, और आपसे पूछा है प्रिंसिपल, तो आप देख सकते हैं अपनी स्ट्रक्चर में, वहां जो हमने स्ट्रक्चर बनाई थी इस तरह से, उसमें हमने प्रिंसिपल को क्या मान के चले थे हम 100। तो हम क्या करेंगे, नीचे यहां पर लिख देंगे 100 यूनिट और using by cross multiply students. तो 156 इंटू में 100 अपॉन में 24, दो से काट देंगे 12 बार, दो से काट देंगे बच्चों 50 बार, और 12 से इसको काट देंगे 13 टाइम्स, और 13 की 50 की मल्टीप्लाई करेंगे तो 650 हमारा आंसर आ जाएगा। चलिए ये हो गया हमारा क्वेश्चन सोल्व विदाउट फॉर्मूला। हमने यहाँ पर कोई फॉर्मूला यूज नहीं किया, कम से कम फॉर्मूले बताने की मैं कोशिश कर रहा हूं ताकि आपको फॉर्मूले याद ना करने पड़े। ठीक है, अभी इसका एक क्वेश्चन और करते हैं स्टूडेंट्स, बाकी तीसरा क्वेश्चन आप होमवर्क के लिए करेंगे। स्क्रीनशॉट ले लो इसका।
ठीक है स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर चलते हैं सेकंड की तरफ। सेकंड में क्या कहता है, सबसे पहले पढ़ते हैं क्वेश्चन को। किसी धन का दूसरे वर्ष का सीआई, पॉइंट नोटेड, देखो लैंग्वेज को पढ़ते वक्त ही कैच कर लिया करो। दूसरा वर्ष, पहला वर्ष नहीं कह रहा, सेकंड ईयर कह रहा है। का चक्रवृद्धि ब्याज वन थर्टी टू रुपीज है। The compound interest of second year on a sum of money is rupees one thirty two. आगे कहता है यदि ब्याज की दर दस परसेंट वार्षिक हो तो पहले वर्ष का ब्याज बताओ। सेम पहले की तरह, ठीक है। प्रिंसिपल हंड्रेड अज्यूम कर लेते हैं बच्चों, इस तरह से दो साल बना देंगे। रेट ऑफ इंटरेस्ट है टेन परसेंट, तो टेन परसेंट को फ्रैक्शन में जब कन्वर्ट करोगे आप लोग तो टेन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगी, वन अपॉन टेन बन जाएगा, ठीक है। वो कन्वर्ट करना चाहो कर भी लो, नहीं करना चाहो मत करो, अपनी आपको सुविधा देखनी है, हमें कहाँ पर सुविधा है, ठीक है। चलिए, तो पहले साल इंटरेस्ट जो लगेगा बच्चों वन बाई टेन का लगेगा, सेकेंड ईयर भी वन बाई टेन का लगेगा, ये फर्स्ट ईयर, ये सेकेंड ईयर। इंटरेस्ट लगाते हैं स्टूडेंट्स, कैसे कैसे लगाते हैं चलिए देखते हैं। तो हंड्रेड का वन बाई टेन जो बैठ जाएगा वो टेन बैठ जाएगा, इसी हंड्रेड का फिर वन बाई टेन टेन बैठ जाएगा। अब हमें COMPOUND INTEREST लगाना है, बार बार बात रिपीट कर रहा हूं ताकि आपके माइंड में बात छप जाए, है ना। हाँ, COMPOUND INTEREST हमेशा दूसरे से लगना स्टार्ट होता है और लगता है पिछले वाले पर, तो टेन पर लगाएंगे, इस टेन पर लगाएंगे वन बाई टेन का इंटरेस्ट, तो बैठ जाएगा एक रुपया। अब इस स्ट्रक्चर को समझना है, पढ़ना है। अब मैं अगर आपसे बात करूं, पूछूं आपसे, ये जो टेन है, what is ten, तो ये टेन हो गया पहले साल का ब्याज। अगर मैं आपसे बात करूं ये क्या चीज है, ये हो गया दस और एक ग्यारह यानी इलेवन, दूसरे साल का ब्याज, इंटरेस्ट ऑफ सेकंड ईयर, ठीक है। चलिए ये माइंड में रहना चाहिए, interest of first year is ten rupees and interest of second year is eleven rupees या इलेवन यूनिट, ठीक है। चलिए ये स्ट्रक्चर का आप, अ, स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि आज बाद में दिक्कत आएगी तो फिर आप देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, अब करते हैं कंपैरिजन। हमें 132 दिया, मैं रेड मार्कर का इस्तेमाल कर लेता हूं, इसको रफ कर देते हैं, ठीक है। हमें दिया है स्टूडेंट्स 132 और ये सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट है, और सामने हम लोग लिख देंगे सेकेंड ईयर का इंटरेस्ट। तो अभी जो हमने स्ट्रक्चर बनाई थी उसमें आपको देखो इतना तो याद रहना चाहिए, ऐसा आपके साथ नहीं होना चाहिए कि कुछ सेकंड वाली, कुछ सेकंड की जो पहले की बात थी उसको आप भूल जाएं। तो अभी हमने स्ट्रक्चर बनाई थी उसके अंदर देखा था हमने सेकंड ईयर का इंटरेस्ट था 11 यूनिट, हमसे पूछा गया है पहले साल का ब्याज, तो आप उस स्ट्रक्चर को याद करो जो भी पीछे बनाई थी, उसमें पहले साल का ब्याज था टेन यूनिट। और इसके बाद हम लोग क्रॉस मल्टीप्लाई का सहारा लेंगे स्टूडेंट्स, तो कैसे करेंगे देखते रहिएगा। वन थर्टी टू इंटू में टेन और अपॉन में स्टूडेंट्स इलेवन, तो इसे काट देंगे हम लोग, ट्वेल्व हो जाएगा ये, और ट्वेल्व टेंजा हो जाएगा बच्चों वन ट्वेंटी। और ये वन ट्वेंटी क्या है? ये है फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट जो 132 में इंक्लूड नहीं था। तो ये 120 फर्स्ट ईयर का स्टूडेंट्स इंटरेस्ट आ गया जो 132 में इंक्लूड नहीं था। तो इसको स्क्रीनशॉट ले लें, आगे बढ़ते हैं फिर, क्योंकि अभी इसके अंदर एक चीज हमें और पता लगानी है। चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन मतलब आगे देखते हैं सेकंड पॉइंट। तो अभी हमें इसके अंदर प्रिंसिपल पता लगाना है, तो same process, 132 is interest of second year, और जो हमने स्ट्रक्चर बनाई उसके अकॉर्डिंग जो था सेकंड ईयर का इंटरेस्ट वो था 11 यूनिट। और आपको याद हो तो हमने जो ये प्रिंसिपल लिया था पहले, अभी जो स्ट्रक्चर बनाई थी उसके अंदर हमने 100 लिया था। 100 के अलावा आप कुछ भी ले सकते हैं, 200, 300, वो उसके अकॉर्डिंग वैल्यूज आ जाएंगी, ठीक है, वो टेंशन वाली कोई बात नहीं है, आप 100 ना लेके कुछ और भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे लिख देंगे students 100 unit is equal to, तो 132 इंटू में 100 अपॉन 11, और इसे हम काट देंगे तो 12 टाइम्स, और ये हो जाएगा हमारा 1200 रुपीज। तो ये आ गया स्टूडेंट्स हमारा प्रिंसिपल यानी मूलधन। तो मैंने दो एग्जाम्पल आपको दे दिए, उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा। अगर किसी स्टूडेंट्स के समझ में नहीं आया तो मुझे हिंट दे दे, तो मैं इस पे थोड़ा टाइम और स्पेंड कर सकता हूं। कपिल हाँ बोलो। हाँ बिल्कुल, कुछ भी मान लो, 200 मान लो, 300 मान लो, 500, एक्स वाई जेड कुछ भी मान लो, बताओ क्या मानना, बोलो कपिल। बिल्कुल मान लो, बिल्कुल मान लेते हैं, इसी क्वेश्चन में मान लूं। रूपल कह रही हैं कि सर मेरी आवाज क्यों नहीं जा रही आपके पास, है ना। तो मैं इनको जवाब लिख देता हूँ, आपके इंटरनेट में प्रॉब्लम होगी। जी कौन? कौन बोल रहे हैं? हेलो, कौन बोल रहे हैं? ठीक है, आज कई लोगों के इंटरनेट में प्रॉब्लम हो रही है, हो सकता है बारिश हुई थी कल तो उस वजह से प्रॉब्लम हो रही हो, है ना। हम्म, ये मुझे इशू लग रहा है क्योंकि कई मतलब जो है ना चीज़ें खराब हो जाती हैं बारिश में। चलिए, तो स्टूडेंट्स ने डिमांड की है कुछ ने कि क्वेश्चन को दोबारा बता दें, तो मैं इस क्वेश्चन को फिर दोबारा बता रहा हूं और अब की बार प्रिंसिपल को 100 नहीं मान रहा हूं, प्रिंसिपल मान लेता हूं इस बार 500 स्टूडेंट्स, ठीक है मंजू। तो इस बार हमने प्रिंसिपल को 500 मान लिया और यहाँ पे हम दो साल बना देंगे, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर, और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो देख सकते हैं मंजू यहाँ पर 10% है और 10% को हम फ्रैक्शन में जब कन्वर्ट करेंगे तो 10 अपॉन हंड्रेड लिख देंगे, तो ये हो जाएगा वन बाई टेन, ठीक है। तो बार बार हम रिपीट कर ही रहे हैं इसको, इतना समझाने की जरूरत नहीं है। चलिए, तो यहाँ पर वन बाई टेन और वन बाई टेन, तो फाइव हंड्रेड का वन बाई टेन जो आएगा वो फिफ्टी आ जाएगा, यहाँ पर भी फिफ्टी हो जाएगा। COMPOUND INTEREST सेकंड ईयर से लगना स्टार्ट होता है और पिछले वाले पर लगता है, लास्ट वाले पर लगता है, और पिछले वाले पर जो इंटरेस्ट लगेगा ये वन बाई टेन का लगेगा, तो फिफ्टी का जो वन बाई टेन कैलकुलेट होगा वो स्टूडेंट्स पांच रुपए कैलकुलेट होकर के आएगा। यहाँ लिख देंगे फाइव, ये लो, इसको इरेज कर देते हैं, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो अब आप एक बार फिर रीड करते हैं इसको हम लोग जो है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसको रीड करना बड़ा जरूरी है। ये जो हमारा 50 है, एक मिनट, ये क्या हो गया, वो गायब ही हो गया क्या जो लिखा था यहाँ पे 50, ओके यहाँ था, यहाँ पे ये था सेक फर्स्ट ईयर और ये यहाँ पर इंटरेस्ट था 50, 50, ठीक है। चलिए इसको इरेज कर देते हैं ये सब चीजें। चलिए स्टूडेंट्स एक बार फिर इसको रिपीट करते हैं हम लोग, ठीक है। ये हाँ बोलिए थर्ड क्वेश्चन आएगा आएगा, बिल्कुल आएगा। अभी तुम शायद हैंड टू हैंड ही कर रहे होंगे। हाँ मूलधन नहीं आ रहा, मूलधन पॉइंट में नहीं आएगा, मूलधन बिल्कुल ठीक आएगा, ठीक है, ओके। हाँ मैं करा देता हूँ, अभी कराता हूँ, पहले इसको करा दूँ फिर थर्ड कराता हूँ, ठीक है। तो इस, और एक बात बता दूँ सभी को, जो बच्चे नए जुड़े हुए हैं, हम अगर डिस्कनेक्ट हो जाएँ तो दोबारा रिकनेक्ट होना है तुरंत, वो भी, ठीक है। ओके, रूपल कह रही है सर मेरा आंसर आ गया थ्री वाले का भी, रूपल का आंसर आ चुका है, तुम्हारा नहीं आ रहा, गड़बड़ होगी, पहले इसको एक्सप्लेन कर दें, ठीक है। तो अभिनीत, इसमें ये जो है हमारा ये फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट हो गया और ये हमारा सेकंड ईयर का इंटरेस्ट हो गया। कपिल को क्लियर है बात या नहीं कपिल? ठीक है कपिल, तो ये ध्यान रखना अपने माइंड में, मैं इसको रफ करने वाला हूं कि फर्स्ट ईयर का जो इंटरेस्ट है वो 50 है, सेकंड ईयर का इंटरेस्ट 55 है और प्रिंसिपल यहाँ पे 500 है। अब मैं इसको स्क्रीन को रफ कर रहा हूं, ठीक है। अब वो यहाँ पर कहता है बच्चों कि ये जो इंटरेस्ट है 132 जो इंटरेस्ट है ये सेकंड ईयर का इंटरेस्ट है और सामने सेकंड ईयर का इंटरेस्ट लिखेंगे, और अभी जो हमने स्ट्रक्चर बनाई थी उसमें सेकंड ईयर का इंटरेस्ट जो था वो 55 था और हमें फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है। तो फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट जो अभी स्ट्रक्चर बनाई थी उसके अंदर बच्चों 50 था और यहाँ लिखने के बाद हम कर देंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, तो 132 इंटू में 50 और अपॉन में हो जाएगा बच्चों 55। तो 5 से काट देंगे कपिल 11 बार, 5 से काट देंगे कपिल 10 बार और यहाँ 11 से काट देंगे हम लोग 12 बार, और ये आप देख सकते हो एक सौ बीस रुपये ये आज जो आया 120 120 जो आया, ये आ गया हमारा interest of first year Kapil, जो इस 132 में इंक्लूड नहीं था। तो कपिल डन, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। अभी इसने एक क्वेश्चन और पूछा हमसे, क्वेश्चन ये पूछा है कि प्रिंसिपल बताओ, तो वही process 132 is interest of second year और इसके सामने हम लोग 132 लिख देंगे, सेकंड ईयर का इंटरेस्ट लिख देंगे, 55 था। प्रिंसिपल आपसे पूछा है तो प्रिंसिपल की वैल्यू हमने अज्यूम की थी, मानी थी 500, और उसके बाद वही सेम प्रोसेस 132 कपिल इंटू में 500 और अपॉन में 55, पाँच से काट दोगे 11, पाँच से काट दोगे 100 और इसे काट दोगे बच्चों एक सौ सॉरी बारह, तो ये जाएगा ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज। कपिल क्लियर है बात ये? आप यहाँ सबसे बढ़िया बात ये 500 मान लो, 100 मान लो, 200, 300, 400, कुछ भी वैल्यू मान लो, आंसर आपके यही आने हैं, ठीक है। चलिए अभिनीत को प्रॉब्लम है क्वेश्चन नंबर 3 में, देखते हैं क्या प्रॉब्लम है भाई क्वेश्चन नंबर 3 में। अब कौन एडमिट हुआ है इतने बजे?
जी बोलिए। मूलधन, अच्छा मूलधन तुमने इसी तरीके से किया जो मैंने किया या किसी और तरीके से किया? ठीक है, तो 600 ये लो हमने लिख दिया, मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पर। सिक्स हंड्रेड के सामने तुमने, चलो एक मिनट रुको, हाँ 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 चलो देखते हैं। ये बताएं कि अभी 600 के सामने तुमने क्या लिखा? गलत हो गया, ओके ठीक है अभिनीत, गुड। चलिए इसकी वीडियो देख लेना, अगर कहीं डाउट हो तो इसकी वीडियो डाल दूंगा मैं दोपहर तक, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं अब अगले टाइप पर बच्चों, ठीक है। ये एक टाइप आ रहा बच्चों, टाइप नंबर नाइन्थ इंस्टॉलमेंट वाला, इसको मैं सबसे लास्ट में कराऊंगा, सबसे लास्ट में, क्योंकि दिमाग हैंग कर देगा ये वाला टाइप, ठीक है। इस मेथड से नहीं करेंगे हम, किसी और मेथड से करेंगे, लेकिन बाद में कराऊंगा इसको सबसे लास्ट में, ठीक है। जो लास्ट की क्लास होगी सबसे लास्ट में पढ़ेंगे इंस्टॉलमेंट वाले टाइप को। अब एक टाइप आ रहा है बच्चों टेंथ, और इसको समझना बहुत जरूरी है, करने से ज्यादा इसको समझना बड़ा जरूरी है, ठीक है। तो इसको कैसे समझें और कैसे करें, सबसे पहले क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन को रीड कर लेते हैं। वह वार्षिक दर प्रतिशत क्या होगा जो अर्धवार्षिक देय छह प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर के बराबर हो। इंग्लिश में लिखा है what annual rate percent is equal to rate. ठीक है, सब लोग एडमिट हो गए हैं, एक रह गए थे वो उन्हें भी हमने एडमिट कर लिया है। अब म्यूट कर रहा हूं मैं सभी को, आगे बढ़ते हैं, कंटिन्यू करते हैं क्लास को।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो अभी क्या है कि ये वाला जो टाइप टेंथ में जो पहला क्वेश्चन लिखा है, इसको करने से ज्यादा समझना बड़ा जरूरी है। वो क्वेश्चन में क्या कहता है पढ़ते हैं। वह वार्षिक दर प्रतिशत क्या होगा जो अर्धवार्षिक दे छह प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर के बराबर हो। What annual rate percent is equal to rate of six percent per annum payable half year yearly. तो सबसे पहले आपको ये समझना है कि आप मान करके चलो किसी से पैसा उधार लेकर के आ रहे हो, और जिससे पैसा उधार लेकर के आप आ रहे हो वो छह परसेंट वार्षिक का, वार्षिक का मतलब होता है बच्चों पर एनम, यानी एक साल का ब्याज लेगा, यानी एक साल में आपसे वो छह परसेंट ईयरली का ब्याज लेगा, ठीक है। लेकिन उसने एक बात बोल दी कि वो जो ब्याज कैलकुलेट करेगा वो ईयरली कैलकुलेट नहीं करेगा, वो छमाही यानी अर्धवार्षिक यानी हाफ ईयरली कैलकुलेट करेगा। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल स्पष्ट तौर पर लिखा हुआ है। रेट ऑफ इंटरेस्ट तो उसने दिया हमें छह परसेंट वार्षिक का, लेकिन जो वो इंटरेस्ट कैलकुलेट करेगा, जो हम पे ब्याज लगाएगा, वो छह छह महीने की अवधि पर लगाएगा, ठीक है। ये आप अपने माइंड में सेट कर लें, ठीक है। और कहता है चलो ठीक है, अब सबसे पहले तो हम लोग ये देखते हैं कि हम पे ब्याज कितना बनेगा, ठीक है। चलिए ब्याज कितना बनेगा वो देखते हैं बच्चों। तो सबसे पहली बात है, जब ब्याज अर्धवार्षिक रूप में लगा रहे हो, छमाही रूप में लगा रहे हो, तो इस वाले छह परसेंट वार्षिक को आप छमाही में कन्वर्ट करोगे, हाफ ईयरली में कन्वर्ट करोगे, और आप खुद सोच सकते हो जब पूरे साल का ब्याज छह रुपये बैठेगा तो छह महीने का ब्याज कितना बैठ जाएगा, तीन परसेंट छमाही या हाफ ईयरली। तो ये आपके माइंड में सेट होना चाहिए। अब मान लो टाइम क्वेश्चन में या एक साल की बात करें हम लोग, तो एक साल में कितने छमाही होंगे वो भी देख लो आप लोग। तो एक साल में होंगे बच्चों दो छमाही, अगर हम एक साल की बात करें। जी बोलिए, जी बोलिए, आवाज आ रही है, बोलिए। आ, कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं क्वेश्चन को दोबारा रिपीट कर देता हूं, ठीक है, एक बार ध्यान से सुनिएगा। क्वेश्चन में वो ये कहना चाहता है कि वह वार्षिक दर प्रतिशत क्या होगा जो अर्धवार्षिक दे, अर्धवार्षिक दे का मतलब है कि इंटरेस्ट यहाँ पर हाफ ईयरली के हिसाब से लगेगा, ठीक है, छह प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर के बराबर हो। इंग्लिश में रिपीट कर देता हूं एक बार, वाट एनुअल रेट परसेंट, ये चीज तो आपसे पूछी है ये वाली, what annual rate percent is equal to rate of six percent per annum payable half year yearly. तो कहने का मेरा मतलब ये है, जब तक क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा तो बात नहीं बनेगी, क्वेश्चन को थोड़ा समझने की कोशिश करें। मान लो आपने किसी को पैसा उधार दिया, चलो हम लेने की बात नहीं मानते, देने की बात मानते। आपने किसी पर्सन को सौ रुपए उधार दे दिए कि भाई ले तू सौ रुपए ले जा, मुझसे उधार ले जा सौ रुपए, और आपने उसको जो बताया रेट ऑफ इंटरेस्ट वो बताया आपने छह परसेंट ईयरली का, आपने उसको इंटरेस्ट बता दिया और टाइम एक साल दे दिया उसको, वन ईयर दे दिया। लेकिन जिसको तुमने पैसा उधार दिया, आपने एक बंदे को सौ रुपए उधार दिए, छह परसेंट ईयरली पर दिए और एक साल के लिए दिए, लेकिन आपने उसको एक बात बोल दी, क्या बात बोल दी कि भाई इंटरेस्ट जो कैलकुलेट होगा वो ईयरली नहीं होगा, इंटरेस्ट कैलकुलेट होगा अर्धवार्षिक यानी कि हाफ ईयरली। आप जो इंटरेस्ट लगाएंगे वो हाफ ईयरली के हिसाब से लगाएंगे, आपने उसको ये बात बोल दी, ठीक है। अब पहले दिन मैंने आपको एक बात बताई थी, अगर हम इंटरेस्ट हाफ ईयरली लगा रहे हैं, हाफ ईयरली लगा रहे हैं तो रेट और टाइम, ये वाला रेट और ये वाला टाइम हाफ ईयरली में होना चाहिए, ये वाला रेट और ये वाला टाइम हाफ ईयरली में होना चाहिए। तो अब हमें सबसे पहले क्या करना है, इंटरेस्ट लगाने से पहले हमें इस वाले रेट को, इस वाले टाइम को हाफ ईयरली में कन्वर्ट करना है। तो कन्वर्ट कैसे करते हैं देखते हैं कैसे करते हैं। रेट है यहां पर सिक्स परसेंट वार्षिक का, हाफ ईयरली में कन्वर्ट कैसे करेंगे देखो। सबसे पहली चीज तो ये आपके माइंड में सेट होनी चाहिए कि छह परसेंट वार्षिक का मतलब क्या होता है, छह परसेंट ईयरली का मतलब क्या होता है। छह परसेंट ईयरली का मतलब होता है एक साल में छह रुपए ब्याज लगेगा। जब एक साल में छह रुपए ब्याज लगेगा तो छह महीने में कितना ब्याज लगेगा, तो छह महीने में बच्चों जो ब्याज लगेगा वो तीन परसेंट के हिसाब से लगेगा। तो हम जो रेट यूज करेंगे वो तीन परसेंट का यूज करेंगे, ठीक है। अब हम टाइम की बात करते हैं। टाइम हमने लिया था एक साल, और एक साल में अगर हम बात करें कितने हाफ ईयरली होते हैं, तो छह महीने को हम लोग एक छमाही यानी एक हाफ ईयरली बोलेंगे, तो एक साल में हम लोग दो छमाही यानी दो हाफ ईयरली बोलेंगे, तो दो हाफ ईयरली ये हो जाएगा, ये दो हाफ ईयरली। अब ध्यान रखें आपका जो प्रिंसिपल है वो हंड्रेड है, रेट तीन परसेंट होगा और टाइम दो हाफ ईयरली होगा, टू हाफ ईयरली होगा। अब अगर हम इस पर इंटरेस्ट लगाएं तो देखते हैं कि एक साल में कितना इंटरेस्ट बैठता है, वो हमें चेक करना है। चलिए कैसे लगाते हैं इंटरेस्ट वो भी देखते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग हंड्रेड, ये लो और ये लो, ये हो गया पहला छमाही फर्स्ट हाफ ईयरली, और ये हो गया स्टूडेंट्स दूसरा छमाही यानी सेकंड हाफ ईयरली। ठीक है, पहले छमाही पर रेट ऑफ इंटरेस्ट तीन परसेंट का रहेगा, दूसरे वाले छमाही पर भी तीन परसेंट का रहेगा। जब हम इस हंड्रेड का तीन परसेंट कैलकुलेट करेंगे तो तीन परसेंट का मतलब ही होता है सौ पर तीन, तो डायरेक्ट आप तीन लिख दें, ज्यादा कंफ्यूज ना हो। अगले छमाही अगले हाफ ईयरली जब इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे तो सौ पर तीन, ये लो हमने तीन लिख दिया। अब फिर वही बात आती है जो पिछले क्वेश्चन में आई थी कि COMPOUND INTEREST कौन से ईयर से लगना शुरू होता है। तो COMPOUND INTEREST जो लगना शुरू होता है स्टूडेंट्स वो सेकंड से लगना स्टार्ट होता है और पिछले वाले पर लगता है। तो इस वाले तीन पर आपको इंटरेस्ट लगाना है तीन परसेंट के हिसाब से। अब इंपॉर्टेंट चीज ये है कि तीन का तीन परसेंट कितना बैठता है। तो स्टूडेंट्स तीन का तीन परसेंट मैं आपको नीचे कैलकुलेट करके दिखा रहा हूं। थ्री इंटू में थ्री और अपॉन में हंड्रेड, तो नाइन अपॉन हंड्रेड यानी कि हो जाएगा नाइन अपॉन हंड्रेड का मतलब हो गया students point zero point zero nine. तो तीन का तीन परसेंट जब कैलकुलेट करेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो नाइन हो जाएगा और ये हमारा आंसर आ चुका है। अब देखो एक बात फिर रिपीट कर रहा हूं, एक पर्सन को हमने हंड्रेड रुपीज उधार दिए थे छह परसेंट ईयरली पर एक साल के लिए, और हमने उस पे जो इंटरेस्ट लगाया था वो हाफ ईयरली के हिसाब से लगाया था, और पूरे साल का इस प्रकार से जो इंटरेस्ट बैठ गया वो बैठ गया, आप देख सकते हैं ये वाला, पूरे साल का इंटरेस्ट बैठ गया ये वाला, ये।
ये वाला ये। तो यानी कि एक साल में जो इंटरेस्ट बैठा बच्चों, तीन ये हो गया, तीन ये हो गया, पॉइंट ज़ीरो नाइन ये हो गया। तो यानी कुल मिलाकर के ये हो गया आपका सिक्स पॉइंट ज़ीरो नाइन। तो एक बार फिर रिपीट कर रहा हूँ, हमने एक पर्सन को सौ रुपये उधार दिए थे छह परसेंट ईयरली रेट पर एक साल के लिए, और हमने उस पर इंटरेस्ट जो था वो हाफ़ ईयरली कैलकुलेट किया और पूरे साल का इंटरेस्ट जो निकल करके आया वो सिक्स पॉइंट ज़ीरो नाइन निकल करके आया। तो अब सवाल यह वो पूछ क्या रहा था हमसे क्वेश्चन में? चलो एक बार क्वेश्चन को फिर रिपीट करते हैं, क्वेश्चन में क्या पूछ रहा था? वो हमसे पूछ रहा था वह वार्षिक दर प्रतिशत क्या होगा, ये वाली चीज, यानी पूरे साल का वो रेट क्या होगा जो अर्धवार्षिक दे यानी हाफ ईयरली पेबल छह परसेंट ईयरली रेट के बराबर हो। तो स्टूडेंट्स वो रेट यही वाला है जो आपका निकल करके आया है। यानी अब यहाँ पर दो बातें आती हैं, जिसको आपने पैसा उधार दिया, आपके पास दो रास्ते हैं, जिसको आपने पैसा उधार दिया, या तो आप उस पर तीन तीन परसेंट के हिसाब से दो बार ब्याज लगाओ, साल में तीन तीन परसेंट के हिसाब से दो बार ब्याज लगाओ, या फिर दूसरा आपके पास ऑप्शन है कि zero point sorry six point zero nine percent के हिसाब से आप केवल एक बार इंटरेस्ट लगाओ बस। तो यानी कहने का मतलब ये है, ये वाला जो नीचे लिखा है zero point six point zero nine percent जो लिखा है, ये वाला इंटरेस्ट इन वाले जो ऊपर आपने तीन तीन परसेंट के दो इंटरेस्ट लगाए हैं, इन दोनों के बराबर है। यानी जितना कैलकुलेट कैलकुलेशन इन दोनों से बैठेगी उतनी अकेली इससे बैठेगी। तो हम कह सकते हैं कि 6.09 परसेंट ये इक्विवेलेंट है इस कंडीशन के, इस वाली कंडीशन के। अब सवाल ये उठता है कि एग्जाम में इतना तुम करके आओगे तो कोई दिक्कत नहीं है, तो बेसिक मैंने बता दिया, लेकिन अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आपको इतना भी करने की जरूरत नहीं है। इसका मैंने एक सीधा सीधा फॉर्मूला बता रखा है, तो मैंने इतना बड़ा समझाया, इतना टाइम लिया इसमें समझाने में, सिर्फ और सिर्फ समझाने के लिए लिया, वरना मैं चाहता तीस सेकंड में इसको खत्म कर देता। लेकिन ये हमने इस पे इतना टाइम खर्च करने का उद्देश्य एक ही है कि ये चीज दिमाग में बैठनी चाहिए। चलो इसका शॉर्ट में सॉल्यूशन देखते हैं, शॉर्ट में आप क्या कर पाएँगे एग्जाम में।
शॉर्ट में आपको कुछ नहीं करके आना है, शॉर्ट में आपको सिर्फ और सिर्फ ये एक फॉर्मूला लिखा मैंने यहाँ पे छोटा सा, ये वाला फॉर्मूला आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। Two x plus x square upon hundred, और एक्स जो होगा बच्चों वो इसका हाफ होगा, हाफ, क्योंकि छह परसेंट वार्षिक है तो छमाही तो तीन यानी हाफ ही करना पड़ेगा आपको। और जहाँ एक्स है वहां पे तीन लिखोगे तो यहाँ पे जब आप तीन लिखोगे तो ये बन जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, और यहाँ पे जब तीन लिखोगे तो तीन का स्क्वायर बन जाएगा नाइन अपॉन में हंड्रेड, ये हो जाएगा six plus zero point zero nine और six point zero nine percent हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा आपने परसेंटेज में बता दूं, अधिकतर बच्चे एक फॉर्मूला जरूर पढ़ते हैं, ये फॉर्मूला भी उससे ही आया है, हालांकि ये वाला फॉर्मूला जरूर पढ़ते हैं बच्चे परसेंटेज के अंदर, कुछ पढ़ो चाहे ना पढ़ो, लेकिन परसेंटेज में ये फॉर्मूला बच्चों को जरूर याद रहता है अधिकतर केस में, तो आप इसको भी यूज कर सकते हो। एक्स का मतलब पहले हाफ ईयरली का रेट, वाई का मतलब दूसरे हाफ ईयरली का रेट। तो पहले हाफ ईयरली का जो रेट होगा वो तीन परसेंट होगा, तो तीन प्लस दूसरे हाफ ईयरली का रेट तीन और तीन गुना तीन यानी three multiply by three upon hundred, तो वही चीज बन जाएगी जो यहाँ लिखी थी फॉर्मूले के अंदर, six plus zero point zero nine और ये जाएगा six point zero nine percent. इतना ही करना बस, इससे ज्यादा कुछ नहीं करना स्टूडेंट्स। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन एक बार रीड करते हैं, ठीक है, एक ही क्वेश्चन पर नहीं लगे रहते। सेकंड क्वेश्चन कहता है वह वार्षिक दर प्रतिशत क्या होगा, what annual rate percent, जो अर्धवार्षिक दे दस परसेंट वार्षिक ब्याज दर के बराबर हो, is equal to rate of ten percent per annum payable half yearly. तो क्या करना है आपको, x plus y, x y upon hundred और एक्स की जगह पहले हाफ ईयरली का रेट, तो पूरे साल का रेट टेन परसेंट है तो हाफ ईयरली का रेट फाइव होगा, तो five plus five plus five into five और अपॉन में हंड्रेड, और ये हो जाएगा बच्चों twenty five, sorry twenty five कहाँ से हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है, टेन और ये फाइव इंटू फाइव स्टूडेंट्स हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन में हंड्रेड और ये टेन प्लस, इसे काटना मत ना, मैं एक बात और बता दूं, आ, एक बात जरा थोड़ा ध्यान देने वाली बात है, जब कभी ऐसी कैलकुलेशन आती है तो स्टूडेंट क्या करते हैं, अपने पैर पर कुल्हाड़ी खुद मारते हैं। वो क्या करेंगे, ऐसे कर देंगे पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, ऐसे कभी मत करना कभी भी, तो ऐसे आपको कभी नहीं करना है, ठीक है स्टूडेंट्स, ओके। तो इसमें क्या है, नीचे स्टूडेंट्स दो जीरो आपको दिखाई दे रही होंगी, ये नीचे दो ज़ीरो आपको दिखाई दे रही होंगी। तो दो ज़ीरो का मतलब होता है कि ऊपर वाली संख्या में आफ्टर टू डिजिट पॉइंट लगा दोगे, दो अंक बाद पॉइंट लगा दोगे तो पॉइंट टू फाइव ये बन जाएगा। और इसको कैलकुलेट करके आएगा बच्चों टेन पॉइंट टू फाइव, तो टेन पॉइंट टू फाइव इसका आंसर हमारा आ जाएगा, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं इसका एक बार और। थर्ड में क्या करते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है, इसको हम लोग इसको क्वेश्चन को कई तरीके से कर सकते हैं, मैंने आपको कई तरीके बता दिए स्टूडेंट्स। वो ट्री मेथड बना के भी कर सकते हो, ये जो फॉर्मूला लिखा हुआ है इससे भी कर सकते हो, इससे भी कर सकते हो। तो मैंने आपको तीन मेथड बता दिए, तीनों में से जो भी आपको इजी लगता हो वो कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए बाकी क्वेश्चन आपके होमवर्क के लिए हो गया। क्वेश्चन नंबर तीन, question number four, question number five, ये सब होमवर्क के लिए हो गया। आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट सब, ठीक है। अब हमारा एक किसी को प्रॉब्लम, जी बोलिए। इसमें जितने भी क्वेश्चन अभी तक आए हैं ये सारे अर्धवार्षिक वाले ही आए हैं। हाँ, अभी तक जितने भी क्वेश्चन आए हैं एग्जाम में, मतलब ये वाला जो केस आया है, है ना, हाँ ये वाला जो केस बना है ना, हाँ ये अर्धवार्षिक के ऊपर ही बना है। बन तो वैसे तिमाही के ऊपर भी सकता है, वो और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, ठीक है ना। बन तो तिमाही के ऊपर भी सकता है, क्वार्टरली के ऊपर, लेकिन वो और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। लेकिन फिलहाल हम जो वर्क करते हैं, रोबिन बोल रहे हैं शायद, है ना, हाँ रोबिन, देखो हम जो वर्क करते हैं रोबिन, वो पिछले डाटा को देख करके करते हैं कि पीछे क्या क्या पूछ रखा है, है ना, हाँ तो उसी के आधार पर करते हैं। बाकी अगर हम भविष्य की प्रोबेबिलिटी लगाएँ तो देखो हो कुछ भी सकती है। अब ये क्वेश्चन आपका क्वार्टरली के ऊपर भी बन सकता है, ठीक है, ऐसा नहीं कि नहीं बन सकता। वो आपको बोल देगा रोबिन वह वार्षिक दर प्रतिशत क्या होगा जो तिमाही दे या तिमाही दे दे देगा बीस परसेंट पर बीस परसेंट वार्षिक ब्याज दर के बराबर हो, तो वो क्वेश्चन में क्या होगा, वही सेम प्रोसेस क्वार्टरली होगा तो रेट को वन बाई फोर कर देंगे रोबिन, और टाइम जो हो जाएगा वहां पे फोर क्वार्टरली हो जाएगा, तो फिर तरह इस तरीके से चार इस तरह, हाँ बिल्कुल बिल्कुल ट्री मेथड से इस तरह से कर लेंगे। फाइनल जो रेट आएगा वो हमारा ईयरली हो जाएगा। तो वो ये प्रोसेस तो सारा सबका सेम ही है, बस ये है कि थोड़ा कॉम्प्लिकेट हो जाएगा क्वेश्चन रोबिन, ठीक है। हम्म। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसमें आ जाओ टाइप नंबर नाइन में, इलेवन में सॉरी। देखो एक बात आपको मैं बता दूं, जब सी I S I के डिफरेंस की बात आती है स्टूडेंट्स, तो सी I S I का डिफरेंस की जब बात आती है तो एग्जाम में तीन तरीके से आती है मोस्टली। जब भी आपसे सी आई का, C I means compound interest, S I means simple interest, जब भी आपसे COMPOUND INTEREST सिंपल इंटरेस्ट का डिफरेंस की बात करेगा एग्जाम में, तो तीन तरीके से करता है बच्चों नॉर्मली। एक तो दो साल के लिए, एक तीन साल के लिए और बहुत टिपिकल चार साल के लिए। ज्यादातर एग्जाम में सबसे ज्यादा आने की जो प्रोबेबिलिटी है वो इसकी रहती है, कम इसकी रहती है और बहुत कम इसकी रहती है। और अगर हम बैंकिंग की बात करें, बैंकिंग के एग्जाम की बात करें तो बैंकिंग के एग्जाम में ज्यादातर सवाल आता है फोर इयर्स वाला, ये वाला बैंकिंग पीओ की बात करें तो। ठीक है, चलिए अब हमें डिफरेंस सीखना बच्चों, दो साल के लिए, तीन साल के लिए, चार साल के लिए। और एक इंपॉर्टेंट बात और बता दूं सब कुछ करने से पहले, कई बार एग्जाम में बच्चों का बेवकूफ बना दिया जाता है और पूछ लिया जाता है कि सीआई और एसआई का डिफरेंस जो है वो एक साल के लिए कितना होगा, ये पूछ लिया जाता है। और पूछ लिया जाता नहीं है, पूछ भी रखा है, क्योंकि एग्जामिनर को पता है कि यहाँ भी बच्चे थोड़े कंफ्यूज हो सकते हैं। तो अगर मान लो स्टूडेंट्स आप में से कोई भी जवाब दे, मान लीजिए मैंने आपको एक क्वेश्चन दे दिया एक्स वाई जेड कुछ भी, मैं बोल रहा हूं क्वेश्चन ध्यान से सुनना। आठ हजार रुपए पर, आठ हजार जब कुछ भी हो सकता है यहां पर, टेन परसेंट ईयरली रेट से एक साल के सीआई और एसआई का डिफरेंस क्या होगा? तो कोई जवाब दे सकता है मुझे? यानी एक साल का सीआई और एसआई का डिफरेंस, हाँ वेरी गुड, जीरो होगा। ध्यान रखना, ये बात अपने माइंड में बिठा लो, ये बहुत कॉमन सी बात है, कई बार यहां पर गलती हो जाती है। एक साल का सीआई और एसआई का डिफरेंस, प्रिंसिपल चाहे कुछ भी हो, रेट चाहे कुछ भी हो, हमेशा जीरो होता है। ठीक है, क्योंकि इन COMPOUND INTEREST सेकंड ईयर से लगना स्टार्ट होता है, तो इसीलिए पहले साल जो इंटरेस्ट होता है उसी को आप सीआई कह दोगे, उसी को एसआई कह दोगे, तो जीरो आएगा आंसर हमेशा, अगर एक साल की बात करता है तो। चलिए आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, अब क्वेश्चन को एक बार रीड करते हैं, क्वेश्चन में क्या कहता है देखते हैं। चलो क्वेश्चन में कहता है बच्चों, दो हजार रुपए पर दस प्रतिशत वार्षिक की दर से दो वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज का अंतर बताओ। सिंपल है, find the difference between CI and SI on rupees two thousand at ten percent per annum for two years. तो क्वेश्चन में बिल्कुल सिंपल है बच्चों, प्रिंसिपल दिया है आपको टू थाउजेंड, रेट आपको दिया है ten percent per annum, time दिया है बच्चों दो साल, और आपको सीआई और एसआई का डिफरेंस फाइंड आउट करना है।
मैं इस क्वेश्चन को करने के आपको स्टूडेंट्स दो मेथड बता रहा हूं, ठीक है। दोनों मेथड आप लोग देख लीजिएगा और दोनों ही आने चाहिए। हम अगर ये बोलें कि दोनों नहीं आने चाहिए तो स्टूडेंट्स दोनों मेथड ही आपको आने चाहिए, ठीक है। चलिए पहला मेथड हम लोग देखते हैं बच्चों, ट्री मेथड, और ट्री मेथड के बाद हम देखेंगे फिर सूत्र से, ठीक है। एक स्टूडेंट अभी जुड़े हैं जिनका ने लिख रखा है five S N H M Y, यानी कोड ही डाल रखा अपने नाम में। ये कौन है? और ये तो शायद मेरे ख्याल से इनकी तो आवाज भी नहीं आ रही, आवाज भी इनकी कनेक्टेड नहीं है और बड़ी गंभीर स्थिति है, पता नहीं कौन है कौन नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो स्टूडेंट्स एक बात अपने माइंड में रख लो सेट, टेन परसेंट का फ्रैक्शन होगा वन बाई टेन। चलिए करते हैं, ठीक है। तो इसका हम बताते हैं ट्री, यानी पेड़ बना देते हैं छोटा सा। ये लो, प्रिंसिपल 2000, रेट 10% था, तो 10% का मतलब होता है one by ten, one by ten. तो ये पहला साल है बच्चों, ये दूसरा साल है। मैंने आपको बता दिया हर बच्चे को दोनों मेथड आने चाहिए। तो 2000 का वन बाई टेन जो बैठ जाएगा वो बैठ जाएगा 200, 2000 का one by ten two hundred. COMPOUND INTEREST लगना शुरू होगा बच्चों दूसरे साल से, और पिछले वाले पर लगा देंगे तो वन बाई टेन, और 200 का वन बाई टेन ट्वेंटी, ये लीजिए। अब यहां तक कोई प्रॉब्लम है किसी को तो बताइए, मेरे हिसाब से तो शायद नहीं होनी चाहिए। अभिनीत जुड़े हुए हैं, अभिनीत जो आज पहली बार जुड़े हैं, कोई दिक्कत अभिनीत? अभिनीत कहीं? हाँ, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब ये जो हमारा हमने ट्री बना दिया, तो डिजाइन बना दिया हमने, इसके अंदर आपको एक बात ध्यान रखनी है, जो ये पहले वाली लाइन है इसको बिल्कुल हाइड कर दो, हाइड छिपा दो इसको, इस पहले वाली लाइन को छिपा दो। और पहले वाली लाइन को छिपाने के बाद जो आपको दिख रहा है, जो ब्याज आपको दिख रहा है, जो ब्याज आपको दिख रहा है ये वाला, ये वाला, यही आपका डिफरेंस है सीआई और एसआई का। बिल्कुल यही डिफरेंस है सीआई और एसआई का। बस आपको ट्री मेथड अपनाना है, उसके अंदर जो पहले वाली लाइन है, जो फर्स्ट लाइन है, इसको आपको हाइड कर देना है। और इसको हाइड करने के बाद स्टूडेंट्स जो आपको दिख रहा है, ये जो दिख रहा है ये वाला, ये 20 ही डिफरेंस है सीआई और एसआई का। तो रूपल अगर आवाज सुन रहे हैं तो बताएं, क्लियर है क्वेश्चन? नहीं रूपल, ठीक, वेरी गुड। अच्छा आज कुछ समझ में आ रहा, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही रूपल? ठीक है, तो ये फर्स्ट मेथड था और मैं कह रहा हूं आना चाहिए, दोनों मेथड आपको आने चाहिए। चलिए सेकंड मेथड देखते हैं, सेकंड मेथड में क्या होता है। सेकंड मेथड में आपको बच्चों एक फॉर्मूला याद करना है। फॉर्मूला ये याद करना है, डिफरेंस बराबर प्रिंसिपल ब्रैकेट में आर अपॉन हंड्रेड की पावर टू। दोनों की अपनी अपनी वैल्यू है। जो पहला वाला मेथड करा वो अपनी जगह पर बहुत अच्छा है, ये फॉर्मूला अपनी जगह पर बहुत अच्छा है। दोनों मेथड आपको आने चाहिए, ठीक है। चलिए, प्रिंसिपल दिया है हमें टू थाउजेंड, रेट दिया है बच्चों टेन अपॉन में हंड्रेड का होल स्क्वायर, जीरो से ये यार कौन है ये five S N H M I, यार कुछ समझ में तो आ नहीं रहा, पता नहीं कौन है यार कौन नहीं है, बार बार ये डिस्टर्ब कर रहे हैं। ये लग रहा कोई आज ट्रायल ले रहे हैं, इनको मैं वेटिंग रूम में डाल देता हूँ खत्म के लिए, बस बाद में कॉल करेंगे अपना आप ही यार। जीरो से हम लोग क्या करते हैं स्टूडेंट्स, जीरो कट कर देते हैं, ठीक है। और ये टू थाउजेंड, वन का स्क्वायर वन होगा और टेन का स्क्वायर बच्चों हंड्रेड होगा, और जीरो से जीरो हम लोग यहाँ पे कट कर देंगे और ट्वेंटी हमारा आंसर आ जाएगा। खत्म बात, ट्वेंटी। तो फॉर्मूला भी बता दिया आपको, ट्री मेथड भी बता दिया, उम्मीद है सबको समझ में आ गया होगा। एक क्वेश्चन इसका और समझ लेते हैं। और स्टूडेंट्स एक बात बता दूं, कल से मैं उन्हीं को एडमिट करूंगा जिनके मेरे पास नाम लिखे हुए आएंगे, जो अननोन पर्सन है उनको मैं एडमिट नहीं करूंगा। और नाम कैसे डालना है इसकी मैंने वीडियो आपके ग्रुप में डाल रखी है, और किसी को उम्मीद है सबको समझ में आ जाएगी, वीडियो बहुत क्लियर डाल रखी है, ठीक है। क्योंकि ये नहीं पता लगता कौन जुड़ रहे हैं कौन नहीं जुड़ रहे। आज तो खैर ये five S N H M Y लिखा हुआ है, कई बार जुड़ चुके हैं और ये नहीं पता लग रहा हमें कौन है कहाँ से है, कुछ बोलते भी नहीं है, ठीक है। तो इनको हमने वेटिंग पर ही डाल रखा है, इनको आज एडमिट ही नहीं करेंगे। चलिए स्टूडेंट्स आगे बढ़ते हैं हम लोग, ठीक है। एक क्वेश्चन इस पर और कर लेते हैं, चलो एडमिट कर लेता हूँ, मुझे यार बड़ा फील हो रहा कि यार पता नहीं कोई बंदा बैठा हुआ हो वेट में, मुझे पढ़ना है। चलिए इसमें हम लोग एक क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं स्टूडेंट्स। क्वेश्चन नंबर कोई सा भी ले लेते हैं, चलो क्वेश्चन नंबर लेते हैं हम लोग थ्री, ठीक है, थर्ड। रूपल बताएंगे कि इसको कैसे सोल्व करें, ट्री मेथड से सोल्व करें या फॉर्मूले सोल्व करें। ट्री मेथड से करना है, वेरी गुड। हमारे पेन को क्या होगा, चल ही नहीं रहा, ये क्या गड़बड़ हो गई।
ये कौन आवाज लगा रहा भाई? चलिए चल गया मार्कर हमारा, ठीक है, पता नहीं मार्कर में क्या हो गया था, ठीक है। चलिए तो रूपल देख सकते हो यहाँ पे सोलह हजार है, सोलह हजार बना लेंगे यहाँ पर इस तरह से, ठीक है। ये लो और ये लो। रेट है ट्वेंटी फाइव परसेंट, देख सकते हो ट्वेंटी फाइव परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे one by four, one by four, और सोलह हजार का वन बाई फोर बच्चों चार हजार, फोर थाउजेंड, यहाँ पर भी फोर थाउजेंड, और इस पिछले वाले पर फिर लगाओ एक बार इंटरेस्ट वन बाई फोर का, हाँ good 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 good, one thousand. और मैंने आपको बताया था पहले वाली लाइन को अवॉइड कर दो, इसको, इसको भूल जाओ, ये कुछ लिखा भी था आपने, और जो बचा ये वाला ये डिफरेंस कहलाएगा सी आई और एस आई का, ठीक है स्टूडेंट्स। तो उम्मीद है सबको समझ में आया होगा। तो रोबिन क्लियर हो रही है बातें? और रोहित तुम बताओ भाई। और रोहित के साथ जुड़े हुए हैं अंकित, वो तो मुझे लग रहा शायद चले गए अंकित तो, वो हाँ वो दिख नहीं रहे वो तो अंकित तो। ठीक है ठीक है, कई सारे बच्चे बीच में चले जाते हैं शायद, हैं छोड़ करके क्लास को। हाँ सिग्नल हो सकता है, बारिश पड़ी है ना, कई लोगों की प्रॉब्लम हो रही है आज तो, उनकी आवाज मेरे पास नहीं आ रही, अब तो आने लगी लेकिन स्टार्टिंग में नहीं आ रही थी। हो सकता है बारिश पड़ी हो, क्योंकि बारिश में दो चीज बड़ी प्रभावित होती हैं, एक तो सिग्नल और एक दूसरा बिजली, लाइट, ये सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं बारिश के अंदर। चलिए स्टूडेंट्स, तो क्लियर है, बस आज इतना रखते हैं, बाकी कल करेंगे। फिलहाल मैंने थोड़ी स्पीड स्लो ही रखी हुई है, ज्यादा फास्ट नहीं है। कोई कुछ कह रहा है क्या, बोलिए। क्या हटा दूँ, क्या हटा दूँ बताओ। आ, अच्छी है सब हटा दूँ तो स्क्रीनशॉट किस चीज का लेना आपको, पीडीएफ का? पीडीएफ का ये मैं आपको व्हाट्सएप पे सेंड कर दूँगा, ठीक है, इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, वो आप लेना चाहो ले लो, मैंने हटा दिया है, आप ले लो, और बाकी मैं आपको व्हाट्सएप पे सेंड कर दूँगा पूरी पीडीएफ, है ना। ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, बाकी कल मिलते हैं ग्यारह बजे और आज रात को नौ बजे डाउट्स के लिए, ठीक है। Okay, bye bye, good bye, नमस्ते। बिल्कुल रात को नौ से दस डाउट चलते हैं डेली, है ना। ठीक है विनीत, जूम पर ही, जी बिल्कुल अभिनीत, ओके विनीत।